सर आज हिस्ट्री में क्या है?
आ कोई नवा हीरो पेश करो यार यार बहुत मजा आता है।
हम्म।
आज हीरो नहीं है, हीरोज बेशुमार है हमारे पास अल्लाह के फजल से। हम एक एक हीरोइंस भी हैं, बड़ी
कोई हीरोइन है?
यप।
बड़ी हीरोइंस हैं।
हाँ जाहिर है।
तो लेकिन आज जो है ना, आज एक और चीज है हिस्ट्री के हवाले से। वैसे चाहिए तो ये कि जब हम इन हीरोज का तज़किरा करें ना, जिस पर लोग हैरान होते हैं कि यार ये भी लोग मौजूद थे, ये पढ़ाए क्यों नहीं जाते, हमारे सिलेबस में क्यों नहीं है।
सही। हम्म।
हम उस वक्त इन बोर्ड्स का, उन यूनिवर्सिटियों का, महकमा तालीम का, वजारतों का रोना रोया करें कि जिनकी गफलत, बल्कि मैं समझता हूं जहालत की वजह से, क्रिमिनल नेग्लिजेंस की वजह से ये लोग बिल्कुल पोशीदा हैं। लोगों को पता ही नहीं कि ये कौन कौन है।
बिल्कुल। हम्म।
हमारे हीरोज जो, हर दूसरा हीरो आपका अनसंग हीरो है, उसका पता ही नहीं किसी को।
बिल्कुल सही।
और कई विलन्स हैं जो आपके हीरो बने हुए हैं। हम उन विलन्स को भी आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा थोड़ा
हम्म।
और कई हमारे हीरो को विलन पेंट किया हुआ है इन छापे खानों ने।
ये बिल्कुल जैसे पोरस वाला था मामला,
वही वही चीज़ है ना, बिल्कुल।
हाँ।
पोरस ने जिसका आपकी इत्तला के लिए अर्ज है, चंद रोज पहले एतजाज हसन ने पोरस के बारे में इतनी खूबसूरत गुफ्तगू की है, किसी दिन मेरा दिल चाहता है मैं उसका क्लिप चलाऊं। कभी भी अलेक्जेंडर ने उसके ऊपर कब्जा नहीं किया था, पीछे पांच शहनशाहों को कत्ल करके आ रहा था अलेक्जेंडर, वो पागल था कि पोरस को छोड़ जाता।
हम्म।
ये इन्होंने मशहूर किया हुआ है जनाब के उससे पूछा बता तेरे साथ क्या सलूक करूं, उन्होंने कहा जी जो बादशाह बादशाहों से करते हैं। इससे बड़ी अहमकाना डिस्टॉर्शन ऑफ हिस्ट्री है ही कोई नहीं। आज दरअसल मैं डिस्टॉर्शन के हवाले से बात करूंगा। हम वक्तन फवक्तन, हाँ, हिस्ट्री की जो डिस्टॉर्शन है ना, इस पे के के अजीज ने बड़ी अच्छी किताब लिखी थी, उसका नाम था मर्डर ऑफ हिस्ट्री, तारीख का कत्ल।
हिस्ट्री के बारे में। गुड। डिस्टॉर्शन हुई है।
वाह।
हम्म।
वो जो मर्डर ऑफ हिस्ट्री है ना, अच्छा मर्डर ऑफ हिस्ट्री हमारा कदम कदम पर हुआ है। ऐसी ऐसी मजेदार चीजें सामने आएंगी, आप दंग रह जाएंगे, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि आज तक हमें पढ़ाया क्या जाता रहा है। लेकिन आज हम थोड़ी सी लाइटर डोज से बात शुरू करेंगे, क्योंकि इससे कंट्रोवर्सीज भी शुरू होती हैं।
शुरू करेंगे, सही।
कुछ लोग नाराज होते हैं, कुछ लोग कहेंगे नहीं जनाब आप किस बिरते पर ये कह रहे हैं, आप कहाँ के मुअर्रिख हैं, या ये भी है ना यहाँ पे कागज चेक करने लग जाते हैं कि जनाब आप शनाख्त करवाएं कि आपका किस मसलक से, किस स्कूल ऑफ थॉट से, किस आइडियोलॉजी से ताल्लुक है।
हम्म। बिल्कुल है। हम्म।
हम आज आगाज करेंगे जंग आज़ादी से, जो वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस है।
हम्म।
बेसिकली आपको पता है कि ये वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस नहीं थी, ये म्यूटनी थी। इसमें बिल्कुल ये एक स्ट्रगल थी इंडिपेंडेंस की, रेजिस्टेंस थी।
हम्म।
इसको वॉर कहना गलत है। वॉर के जो अनासर तरकीबी होते हैं, जो उसके अज्जाए तरकीबी होते हैं, वो इस वॉर में नहीं थे, क्योंकि it was a house divided, it was a divided nation.
हम्म।
मुसलमान भी, हिंदू भी, सिख भी, ईसाई भी, आपस में उनकी इस बात पर इत्तफाक नहीं था कि हमने अंग्रेज के खिलाफ जो है वो, क्योंकि आधे उनके साथ थे, आधे किसी और के साथ थे, कुछ थोड़े से इनके साथ थे, तो उसको आप वॉर नहीं कह सकते।
और आधे इस तरह से बिल्कुल।
अगर ये वॉर होती तो अठारह में आप अंग्रेज से निजात हासिल कर लेते।
हम्म।
जो वॉर होती है ना, उसमें इत्तेहाद होता है, प्लानिंग होती है और पब्लिक की अवामी हिमायत होती है।
सही।
इसमें कुछ भी नहीं था, जिसको हम कहते हैं कि ये अनासर तरकीबी होते हैं जंग के। ये सिर्फ दिल्ली और मेरठ का इलाका जो है ना, सिर्फ उस हद तक ये जंग रही थी।
हम्म।
आज मैं इंतहाई इख्तसार से आपको एक लाइन में बताऊंगा, तज़किरा करूंगा मुगलिया हुकूमत के पहले रजिस्टर्ड लोटों का।
हैं?
जी जी जी, मुगलिया दौर में भी थे, ये रजिस्टर्ड लोटे थे, बाकी तो खुफिया तौर पे ढके
मुगलिया दौर में भी लोटे होते थे?
इस तरह के काम कर सही।
छुपे लोटे तो थे।
वो तो बड़ा पुराना वक्त था, मिट्टी के लोटे ही होंगे।
हाँ, ये वो लोटे थे जिन्होंने बहादुर शाह जफर के साथ गद्दारी की।
ओ।
अच्छा।
और मतलब एक गद्दारी तो पहले भी होती रही है, ये वो लोटे थे जिन्होंने ऐन लड़ाई के, जंग के और टेंशन के दौरान अंग्रेज के साथ कॉरेस्पॉन्डेंस शुरू की, उन्हें खत भेजे, उनके साथ मामलात किए और कंडेम किया कि हम किसी भी सूरत में रेजिस्टेंस को, म्यूटनी को, गदर जिसको अंग्रेज कहते हैं, उसको डिसअप्रूव करते हैं।
हम्म।
ये थे एहसानुल्लाह खान साहब और महबूब अली खान, ये दोनों वजीर थे, ये दोनों बहादुर शाह जफर के वजीर थे।
ओ। हम्म। तो ये सर्टिफाइड लोटे हुए उस वक्त के।
फर्स्ट रजिस्टर्ड, मैं समझता हूं सर्टिफाइड लोटे।
या।
अच्छा जी।
हाँ जी, इसी तरह ही पहली अंग्रेज नवाज जो फतवाबाजी हुई थी वो भी इसी दौर में हुई।
हम्म।
मोहम्मडन एसोसिएशन ऑफ बंगाल ने अंग्रेजों के हक में फतवा दिया था कि इनके खिलाफ लड़ना जो है वो कुफर है और इनकी इताअत जायज है।
हम्म। ओ।
ये भी उस दौर का एक सिलसिला जो हमारे सिलेबस में नहीं है और किसी ने जरूरत भी महसूस नहीं की कि कुरेदा जाए कि ये लोग कौन थे।
हाँ बिल्कुल नहीं है।
अच्छा, गालिब ने जितनी अंग्रेज नवाजी गालिब ने की है शायद ही किसी ने की हो।
रियली?
अच्छा जी, ये दुनिया उर्दू अदब का पहला लोटा गालिब था।
जी जनाब। <laughs> नहीं, इससे पहले भी मीर तकी मीर भी यही कुछ कर चुके हैं, मोमन खान मोमन ने भी यही कुछ किया था।
ओए होए।
हम इसे कंटिन्यू करते हैं ब्रेक के बाद। ख्वातीन हज़रात, हम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा।